वक्त बड़ी खबर रांची से, जहां Lalu Yadav की जमानत याचिका पर सुनवाई टल गई है। एक अप्रैल को अब इस पूरे मामले की इस जमानत याचिका पर सुनवाई होगी। तो आपको बता दें कि आज सुनवाई होनी थी जमानत याचिका पर, जो कि टल गई है और अब एक अप्रैल को इस पूरे मामले पर सुनवाई होगी। लालू की जमानत याचिका पर सुनवाई टल गई है, यानी कि Lalu Prasad Yadav को अपने परिवार से दूर होकर ही होली मनानी होगी, क्योंकि जो जमानत याचिका है वो टल गई है और अब इस पूरे मामले पर एक अप्रैल को सुनवाई होगी। और राजेश हमारे साथ जुड़ चुके हैं। राजेश, Lalu Prasad Yadav की जमानत याचिका पर सुनवाई टल गई है, क्या कुछ पूरी जानकारी?
जी बिल्कुल, हम यहाँ अशोक नगर में हैं जहाँ प्रभात कुमार अधिवक्ता के आवास पे वर्चुअल कोर्ट के माध्यम से आज जो सुनवाई हुई उसमें अदालत के द्वारा पूछा गया कि जो सारी त्रुटियां थी, खामियां थी, वो पूरी तरह से दूर कर ली गई है। तो सुनवाई के दौरान में इन्होंने बताया कि सारी त्रुटियां को दूर कर लिया गया है। उसके बाद अदालत के द्वारा जो आदेश किया गया कि जो बेल की बात होती है तो बेल के लिए क्योंकि बीच में होली का छुट्टी हो जाएगा और अदालत बंद रहेगा, तो एक अप्रैल को जो सुनवाई होनी है वो बेल के लिए सुनवाई होनी है। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि यह जो त्यौहार है बीच में होली, वो सभी लोगों का उम्मीद था कि Lalu Yadav अब होली अपने घर पे मनाएंगे, लेकिन ये नहीं हो सका और जो सुनवाई का डेट मुकर्रर हुआ है वो एक अप्रैल हुआ है। सुनवाई के दौरान में उनके प्रशंसक जो चाहने वाले हैं सुरेंद्र जी, वो भी अंदर में बैठे हुए थे, उनसे कुछ बात करते हैं कि जो सुनवाई हुआ उसमें क्या कुछ आया, आप लोग को क्या उम्मीद था?
देखिए, सुनवाई में जो रिकॉर्ड मांगा गया है और एक अप्रैल को बेल पर सुनवाई होगा, तो हम लोग को आशा है और पूर्ण विश्वास है कि हमारे नेता बाहर आएंगे, क्योंकि सामाजिक न्याय धर्मनिरपेक्षता के लड़ाई लड़ने वाला Lalu Prasad Yadav इस देश के बहुत बड़े नेता हैं। हम लोग चाहते हैं कि हमारे नेता जल्द से जल्द बाहर आएं।
बीच में त्योहार भी है, कोर्ट बंद रहेगा, आप लोग को क्या आज उम्मीद था? अब त्योहार तो रिम्स में ही मनाएंगे ये Lalu Yadav.
जी, अब तो एक अप्रैल को डेट हो गया है, तो निश्चित रूप से होली अब तो रिम्स में ही मनेगा। तो होली क्या हम लोग को मनेगा, देख ही रहे हैं आप। और लगातार हमारे नेता होली में यहीं रह रहे हैं, पहले भी होटवार में थे, रिम्स में थे और इस बार भी रिम्स में ही रहेंगे। तो निश्चित रूप से आने वाले समय में हम लोग को आशा और पूर्ण विश्वास है कि होली के बाद बाहर आएंगे हमारे नेता।
तो कहीं ना कहीं जो लोग थे, जो प्रशंसक थे, वो काफ़ी मायूस हैं, क्योंकि काफ़ी उम्मीद था अदालत पे इन लोगों को कि जो फैसला आएगा तो कहीं ना कहीं ये अपने घर पे पूरे परिवार के साथ होली मनाएंगे, लेकिन यह हो नहीं सका। और इन जैसा इन्होंने बताया कि पिछले साल भी इन्होंने जेल में ही होली मनाई और इस वर्ष भी ऐसा ही रहा और होली के बाद जो निकलेंगे उसके बाद काफ़ी जश्न होगा। अब देखना होगा कि एक अप्रैल को जो सुनवाती सुनवाई होती है उसमें अदालत का क्या फैसला आता है और क्या कुछ आगे माहौल रहता है। जी
राजेश, अगर स्वास्थ्य की बात कर ले तो लालू प्रसाद यादव को लगातार टेंशन होती है, जिसकी वजह से उनके स्वास्थ्य में भी लगातार उतार चढ़ाव होता रहा है। और अगर बात कर ले तो जिस तरह से आज सुनवाई होने वाली थी और इसकी वजह से भी कहीं ना कहीं लालू प्रसाद यादव के सेहत में जरूर ही उतार चढ़ाव हुआ होगा। इसको लेकर डॉक्टरों का क्या कुछ कहना है, फिलहाल उनकी सेहत किस तरह की बनी हुई है?
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं जो सुबह में इनका मेडिकल टीम के द्वारा प्रतिदिन जो रेगुलर जांच होता है सात सदस्यीय टीम के द्वारा, वो उनका मेडिकल जांच हुआ। सभी चीज़ें जैसा कि फ़ोन के माध्यम से डॉक्टरों ने बताया कि आज उन्हें जानकारी दी गई थी कि आज उनकी सुनवाई है, तो वो ठीक थे, वैसा कोई नॉर्मल था, सारे एक्टिविटी नॉर्मल थे। किडनी कुछ कम काम कर रहा है तो डॉक्टरों की तरह से जो डाइटिशियन चार्ट दिया गया है उसी अनुसार दवा और खाना भी दिया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं कहेंगे कि अभी जो सेहत है बिल्कुल सामान्य था, क्योंकि कल जो यूपी का चुनाव था उसमें भी जो वहाँ के अंदर में जो थे वो लोग भी बता रहे थे कि काफ़ी नज़र टिकाए हुए थे टीवी पे और पल पल की जानकारियाँ ले रहे थे। तो इन दिनों कहीं ना कहीं स्वास्थ्य सामान्य है और जो तबीयत है उनकी ठीक चल रही है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया राजेश तमाम जानकारियों के लिए।